नमस्कार दोस्तों, नमः शिवाय। jeevan jyoti चैनल में आप सभी का हार्दिक स्वागत करती हूँ। दोस्तों, सुंदरकांड की महिमा तो आप सभी लोग जानते ही होंगे। सुंदरकांड की महिमा से कौन नहीं परिचित है, परंतु आज इस वीडियो में मैं सुंदरकांड के श्लोक की बात करूंगी, जो कि सबसे पहले श्लोक आता है, उसके बाद चौपाई आती है। तो यदि प्रतिदिन हम सुंदरकांड का पाठ नहीं भी कर पाते हैं तो हम यदि इस श्लोक का ही पाठ करें नियमित रूप से सुबह या शाम के समय, तो निश्चित मानिए दोस्तों कि हमें संपूर्ण सुंदरकांड पढ़ने का लाभ प्राप्त होता है। आइए इसमें मैं श्लोक का पाठ करके बताती हूँ। मुझे गायन शैली तो मेरी बहुत अच्छी नहीं है, अच्छी क्या बिल्कुल ही अच्छी नहीं है, लेकिन मैं साधारण पाठ करती हूँ इसके श्लोक और साथ ही साथ इसका अर्थ भी मैं बताऊंगी, जिससे कि इसकी महिमा का वर्णन और अच्छी तरह से हो जाएगा और आप सभी लोग इस श्लोक की महिमा को जान पाएंगे। तो प्रतिदिन इस तरह से आप श्लोक का पाठ करिए, जिसमें कि उच्चारण की गलती बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। और पूजा के समय आप इसका यदि पाठ करते हैं, वैसे भी करते हैं, तो निश्चित मानिए कि श्री रामचंद्र भगवान और श्री हनुमान स्वामी की कृपा हमें प्राप्त होती है। तो यदि चैनल पे नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वीडियो आपको पसंद आता है तो लाइक और शेयर भी कीजिएगा। कमेंट बॉक्स में नमः शिवाय या जय श्री राम जरूर लिखिएगा। आइए प्रारंभ करते हैं। श्री गणेशाय नमः। श्री रामचरितमानस पंचम सोपान सुंदरकांड श्लोक। शांतम शाश्वतम प्रेयमघनम निर्वाण शांतिम प्रदम ब्रह्मा शंभु फणीन्द्र सेव्यम मनीषम वेदांत वेद्यम विभुम रामाख्यम जगदीश्वरम सुरगुरुम माया मनुष्यम हरिम वंदे अहम करुणाकरम रघुवरम भूपाल चूड़ामणिम। इसका अर्थ है दोस्तों, शांत सनातन अप्रमेय अर्थात प्रमाणों से परे निष्पाप मोक्ष रूप परम शांति को देने वाले ब्रह्मा शंभु और शेष जी से निरंतर सेवित वेदांत के द्वारा जानने योग्य सर्वव्यापक देवताओं में सबसे बड़े माया से मनुष्य रूप में दिखने वाले समस्त पापों को हरने वाले करुणा की खान रघुकुल में श्रेष्ठ तथा राजाओं के शिरोमणि राम कहलाने वाले जगदीश्वर की मैं वंदना करता हूँ। आगे का श्लोक है दोस्तों, नान्या स्पृहा रघुपते हृदय अस्मदीये सत्यम वदामि च भवन खिलांतरात्मा भक्तिं प्रयच्छ रघुपुंगव निर्भराम में कामादि दोष रहितम कुरु मानसम च। हे रघुनाथ जी, मैं सत्य कहता हूँ और फिर आप सबके अंतरात्मा ही है, आप सभी कुछ जानते हैं कि मेरे हृदय में दूसरी कोई इच्छा नहीं है। हे रघुकुल श्रेष्ठ, मुझे अपनी पूर्ण भक्ति दीजिए और मेरे मन को काम आदि दोषों से रहित कर दीजिए।
अतुलित बलधामं हेम शैलाभ देहं दनुजबन कृशानुम ज्ञान नामाग्रगण्यम सकल गुण निधानम वानराणामधीशम रघुपति प्रिय भक्तम वात जातम नमामि। अतुल बल के धाम सोने के पर्वत के समान कांति युक्त शरीर वाले दैत्य रूपी वन को ध्वंस करने वाले अग्नि रूप ज्ञानियों में अग्रगण्य संपूर्ण गुणों के निधान वानरों के स्वामी श्री रघुनाथ जी के प्रिय भक्त पवन पुत्र श्री हनुमान जी को मैं प्रणाम करता हूँ। दोस्तों, यह अर्थ और श्लोक आपने जाना, इसका प्रतिदिन पाठ कीजिए, अर्थ भी पढ़िए, साथ ही साथ तो और भी उत्तम फल की प्राप्ति होगी और श्री रामचंद्र प्रभु श्री हनुमान स्वामी की कृपा को प्राप्त कीजिए। धन्यवाद दोस्तों, नमः शिवाय।